Pragyan IAS के यूट्यूब मंच पर आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे constitution ऑफ इंडिया में schedule. Schedule एक इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो UPSC, UPSC के सभी एग्जाम और स्टेट पीसीएस, स्टेट पीसीएस इसमें जो है यहाँ से क्वेश्चन लगातार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले जान लेते हैं कि schedule होता क्या है। जैसे कोई बुक होती है उसके स्टार्टिंग में जैसे एक इंडेक्स दिया रहता है, पूरी बुक्स को शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पे लिख देते हैं कि इस इस चैप्टर में है, इस चैप्टर में है, इस चैप्टर में है। ऐसे ही हमारे जो constitution है, constitution में भी क्या है, constitution में भी जो है constitution को टोटल जो है बाईस पार्ट्स में बांटा गया है और बारह schedule में बांटा गया है। टोटल कितनी schedule है? बारह। तो बाईस पार्ट्स हो गए और बारह schedule में constitution को बांटा गया है। ठीक है, अब थोड़ी हिस्ट्री जान लेते हैं कि जो schedule है वो आई कहाँ से। constitution के अंदर जो indian constitution है उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें इंडिया के बाहर से ली गई है। जैसे यूएसए का जो constitution है वहाँ से फंडामेंटल राइट ले ली गई, यूएसएसआर का जो constitution है वहाँ से फंडामेंटल duties ले ली गई, और बहुत सारी चीज़ें जो नाइनटीन थर्टी फाइव का जो भारत सरकार अधिनियम था, बहुत सारी चीज़ें जो हैं हमारे constitution में वहीं से ले ली गई थी। तो जो schedule है, जो schedule है, schedule भी जो है वहीं से ली गई है, नाइनटीन थर्टी फाइव का जो एक्ट था उसी से। लेकिन उसमें थी टोटल टेन schedule. ठीक है, उसमें टोटल schedule थी टेन। और अभी जो हमारा constitution है उसमें schedule कितनी है, उसमें schedule है अभी तो बारह है, लेकिन जब छब्बीस नवंबर, छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को constitution बना, उस टाइम जो है इसमें schedule थी एट। तो इसका मतलब यह है कि जो चार schedule हैं वो बाद में अमेंडमेंट करके इसमें जोड़ दी गई, जो फिलहाल हो गई बारह। अब बात करते हैं schedule वन की। Schedule वन क्यों इंपॉर्टेंट है और इसमें क्या दे रखा है। अच्छा, schedule वन को समझने के लिए सबसे पहले समझते हैं कि ये बात करता है पूरे इंडिया की, मतलब इंडिया, इंडिया के नाम की, इंडिया का इसमें नेम हो गया, सभी स्टेट के नेम हो गए इसमें, यूटीज के नेम हो गए। तो टोटल इंडिया में स्टेट हैं 28 और 8 है यूटीज, ठीक है। तो इंडिया का जो नाम मेंशन है इसमें वो है आ, ये एक्चुअली आर्टिकल 1 से लेके आर्टिकल 4 तक schedule 1 जो है कवर करती है। और आर्टिकल 1, आर्टिकल 1 और constitution का पार्ट 1, ये तीनों एक दूसरे से रिलेटेड हो गए। आर्टिकल 1 से 4, पार्ट 1 और schedule 1, ठीक है। तो आर्टिकल 1 में इंडिया का नाम दे रखा है India, India, India that is Bharat. तो इंडिया का जो ऑफिशियल नाम है वो इंडिया भी है और भारत भी है। मोस्टली एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इंडिया या भारत जो नाम मेंशन है वो किस आर्टिकल में है, तो आर्टिकल हो गया 1। कौन सी schedule में मेंशन है तो schedule हो गई 1, और किस पार्ट में मेंशन है तो पार्ट भी 1, ठीक है। यहाँ से यही क्वेश्चन बनता है। और दूसरा याद रखने के लिए ऐसे याद रख सकते हैं कि भाई पहले है इंडिया, तो पहली schedule में बात हो रही है इंडिया और उसके स्टेट के बारे में और यूटीज के बारे में। ऐसे ही इसमें एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, जैसे कि इन 28 स्टेट में सबसे बड़ा स्टेट कौन सा है? सबसे बड़ा स्टेट है राजस्थान। सबसे छोटा स्टेट कौन सा हो गया? सबसे छोटा स्टेट हो गया गोवा। पॉपुलेशन के मामले में सबसे बड़ा स्टेट कौन सा है? यूपी। और सबसे छोटा स्टेट हो गया सिक्किम। ये फैक्ट मैं इसलिए बता रहा हूँ कि स्टेट पीसीएस में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो आपको ये ध्यान रखने हैं, ठीक है। अब बात करेंगे हम schedule 2 की। schedule 2 में क्या है कि schedule 2 जो है, अब बात करेंगे schedule 2, second schedule. Schedule, second schedule को याद कैसे रखना है, क्योंकि सेकंड schedule और थर्ड schedule आपको बहुत कंफ्यूज करेगी कि सेकंड में क्या था, थर्ड में क्या था, और वो मैच करने के लिए यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैं आपको बता दूं, इसको आप याद रखना 2 से, 2, क्योंकि दूसरी schedule है 2 से, तो 2 मतलब देना, क्या देना, वेतन और भत्ते देना, ठीक है, वेतन और भत्ते, क्योंकि इसमें सैलरी वगैरह के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो अब वो पोस्ट देख लेते हैं किस किस को ये मिलते हैं। तो इसमें सबसे पहले हो गए प्रेसिडेंट, दूसरे गवर्नर सब इंडियन स्टेट के, speaker and deputy, deputy speaker of Lok Sabha, chairman and deputy chairman of Rajya Sabha. Chairman होते हैं हमारे वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है। Speaker and deputy speaker of state legislative assembly, ठीक है। ऐसे ही चेयरमैन हो गए और डिप्टी चेयरमैन हो गए स्टेट असेंबलीज के। फिर ये तीन पोस्ट आपको ध्यान रखनी है, ये मैं आपको बता देता हूँ, ये तीन पोस्ट आपको ध्यान रखनी है, ये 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 जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, जजेस ऑफ द हाई कोर्ट and controller and auditor general of India, ठीक है। ये तीनों आपको ध्यान रखना है। क्यों? क्योंकि ये तीनों पोस्ट ऐसी हैं जो आपको schedule 3 में भी मिलेगी, ठीक है। तो ये कंपेयर करने के लिए पूछ लेता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है मोस्टली कि schedule 2 और schedule 3 में कॉमन क्या है। तो कॉमन जो कॉमन पोस्ट है वो ये है, द जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, द जजेस ऑफ हाई कोर्ट और सीएजी। एक यहाँ से और क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जो जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट है वो है 124, हाई कोर्ट है 214 और सीएजी है 148। तो मैचिंग के लिए क्वेश्चन भी आ जाता है। मोस्टली स्टेट पीसीएस में तो ये क्वेश्चन आते ही आते हैं कि ये वन इनको मैच करने के लिए पूछ लेते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे schedule 3 की। schedule 3 में क्या दिया गया है? schedule पहले मैं बता दूं कि schedule 2 और schedule 3 में कंफ्यूजन होता है। schedule 2 मैंने आपको बताई, दो देने से बताई, वेतन और भत्ते देना, सैलरीज वगैरह देना। schedule 3 आप याद रख सकते हैं कि तीन कस्में जो दी जाती हैं उससे आप याद रख सकते हैं, ठीक है। तीन कस्में मतलब यहाँ पे oath, oath and affirmation, oath and affirmation, इससे आप याद रखना, ठीक है भाई। तीन कस्में देनी है, ओथ देनी है, अफर्मेशन देनी है, किस किस को देनी है वो याद रखना है, ठीक है। इसमें यूनियन मिनिस्टर हो गए, कैंडिडेट ऑफ पार्लियामेंट्री इलेक्शन हो गए, member, member of the parliament हो गए, ठीक है। एक ही पोस्ट मैंने आपको बताई थी, जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और सीएजी बताया था मैंने आपको, जो schedule 2 में भी था सीएजी, ठीक है। स्टेट के मिनिस्टर्स हो गए, candidate of state legislator election हो गए, member of the state legislator हो गए और जजेस ऑफ द हाई कोर्ट हो गए। ये देखो, ये तीन पोस्ट हैं जो मैंने आपको बताई थी, schedule 2 में भी मेंशन है, ठीक है। तो schedule 2 और 3 में कॉमन होगी ये जजेस of the सुप्रीम कोर्ट, सीएजी, जजेस ऑफ द हाई कोर्ट, ठीक है, इसको आप ध्यान रखना। अब बात करते हैं schedule 4 की। schedule 4 में क्या दिया गया है? schedule 4, schedule, schedule 4 में दिया गया है राज्यसभा की जो सीटें, सीटें हैं, राज्यसभा, राज्यसभा की जो सीट्स है उसके बारे में schedule 4 में बताया गया है, ठीक है। हमारी जो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट, पार्लियामेंट में दो हाउस होते हैं, एक होता है लोकसभा और दूसरा होता है कौन सा, राज्यसभा, राज्यसभा, ठीक है, दो हाउस है। इसमें से जो राज्यसभा है, राज्यसभा की जो सीट्स हैं उसके बारे में बताया गया है schedule 4 में, ठीक है। और पार्लियामेंट, एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि पार्लियामेंट क्या होता है, तो पार्लियामेंट इन दोनों से मिलके नहीं बनता, पार्लियामेंट बनता है जब इसके साथ प्रेसिडेंट को ऐड कर देते हैं, प्रेसिडेंट को ऐड कर देते हैं तब बन जाता है पार्लियामेंट। वो क्यों? क्योंकि जब दोनों हाउस में से कोई भी बिल पास होके प्रेसिडेंट के पास जाता है तो प्रेसिडेंट का अप्रूवल मिलने के बाद वो बिल जो है एक्ट बनता है, ठीक है। तो पार्लियामेंट के तीन पार्ट हो गए, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट, तीनों मिलके बनाते हैं पार्लियामेंट। अब हम बात करेंगे schedule 5 और 6 की। पहले 5 को देख लेते हैं। और ये 5 और 6 क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि ये एरिया रहा है UPSC का, जहाँ पे पिछले कुछ सालों में UPSC ने schedule 5 और schedule 6 से लगातार क्वेश्चन पूछे हैं। तो schedule 5 हम देख लेते हैं। schedule 5 में क्या है? schedule 5 जो है, schedule 5, schedule 5 जो है रिलेटेड है scheduled areas से और scheduled tribe से, ठीक है। इसमें भारत में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और उनके नियंत्रण से ये संबंध रखती है, और इसका संबंध है आर्टिकल 244, आर्टिकल 244, 244 में भी 1, ठीक है, क्योंकि आर्टिकल 244 2 हो गया schedule 6 के लिए, ठीक है। तो इसको और अच्छे से समझने के लिए हम क्या करते हैं कि schedule 5 और schedule 6 दोनों में कंपेयर करके समझते हैं, ठीक है। इसके लिए हम मैप की हेल्प ले लेते हैं, जिससे कि ये समझना और आसान होगा, क्योंकि schedule 5 और 6 में कंफ्यूजन रहता है कि कौन सी किस एरिया पे लागू होती है। और तो इसके लिए क्या करेंगे हम, ये इंडिया का मैप है, ठीक है, इसमें हम यहाँ पे एक लाइन ले लेते हैं, जो चि-, चिकन नेक है इसके पास हम एक लाइन ले लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे एक लाइन खींच लेते हैं। अब आप देखो ये, ये एरिया हुआ नॉर्थ ईस्ट का, ठीक है, और ये जो रिमेनिंग पार्ट्स है, रिमेनिंग पार्ट्स में जैसे राजस्थान के कुछ एरियाज हो गए, गुजरात के कुछ एरियाज, एमपी, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, ओडिशा, झारखंड, है ना, तो और आंध्र प्रदेश के कुछ एरियाज, कुल मिला के टोटल 10 स्टेट ऐसे हैं जिस पे schedule 5 जो है लागू होती है, है ना। तो इधर से हम ध्यान रखेंगे कि इस लाइन से कि इस साइड वाला जो एरिया है वो schedule 5 से रिलेटेड है, और इस साइड का जो एरिया है, सारा एरिया नहीं, इसमें 4 स्टेट आएँगे, इसमें आएगा असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, चार स्टेट। तो इसके लिए कोडिंग कर सकते हैं ए एम पी एम, ठीक है। ये चार स्टेट हो गई, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। अब दोनों में डिफरेंस देख लेते हैं, डिफरेंस क्या है दोनों में। तो जो schedule 5 है, schedule 5 में क्या है, schedule 5 में जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, उसको पावर होती है, और schedule 6 में, schedule 6 में गवर्नर को पावर होती है, गवर्नर ऑफ रिलेटेड स्टेट, ठीक है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। और एक चीज़ और बता दूं कि जैसे schedule 5 जो है कुछ कुछ एरियाज में होती है इन स्टेट के, ऐसे ही schedule 6 भी पूरे स्टेट पे लागू नहीं होती, उसके लिए भी जो ट्राइब्स होते हैं उनके हिसाब से, जैसे मेघालय है, मेघालय में गारो, खासी और जैंतिया तीन जो है, अ, डिस्ट्रिक्ट है उनके अलग से बनी है, ऐसे ही मिजोरम में, ऐसे ही त्रिपुरा में और ऐसे ही असम में। तो ये क्या है कि इसके कुछ कुछ एरियाज पे लागू होते हैं। UPSC यहाँ कंफ्यूज कर सकती है आपको कि कंफ्यूज कैसे कर सकते हैं कि इसके टोटल एरियाज पे जो चार स्टेट हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इन चारों स्टेट के पूरे एरियाज पे लागू होती है। नहीं, पूरे एरियाज पे लागू नहीं होती, कुछ कुछ एरियाज पे लागू होती है, ठीक है। ऐसे ही schedule 5 के कुछ कुछ एरियाज पे लागू होती है, ठीक है। तो जो यहाँ पे प्रेसिडेंट होते हैं, प्रेसिडेंट हमारे, वो क्या करेंगे, यहाँ पे एक ट्राइब, ट्राइब एडवाइजरी काउंसिल का गठन करते हैं, ट्राइब एडवाइजरी काउंसिल का ये गठन करते हैं, है ना। जो ट्राइब एडवाइजरी काउंसिल है इसमें मैक्सिमम जो मेंबर है वो हो सकते हैं 20, ठीक है। और ये ट्राइब एडवाइजरी जो काउंसिल है ये इससे रिलेटेड कुछ डिसीजन लेती है, ठीक है। ऐसे ही जो schedule 6 है, schedule 6 में क्या है, schedule 6 में जो है ऑटोनोमस, ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होती है, ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, ठीक है। schedule 6 को बाद में हम देखेंगे, एक बार schedule 5 को हम देख लेते हैं कि और इसमें क्या हो सकता है। तो ये जो 20 मेंबर है, ठीक है, ये ट्राइब एडवाइजरी काउंसिल के मेंबर होते हैं, ठीक। इसके अलावा जो schedule 5 है, यहाँ पे जो पंचायतें हैं, पंचायतें जो यहाँ की पंचायतें हैं, उन्हें पावर कैसे मिली, इसके लिए 1996 में, 1996 में पीसा एक्ट लागू किया गया था, ठीक है, 1996 में। और ये इसकी रिकमेंडेशन किसने दी थी, ये इंपॉर्टेंट है। इसके लिए दिलीप सिंह भूरिया एक कमेटी बनी थी, दिलीप सिंह, दिलीप सिंह भूरिया, दिलीप सिंह भूरिया एक कमेटी बनी थी जिसने इसके लिए रिकमेंडेशन दी थी। तो जैसे हमारे यहाँ जो schedule 11 है, schedule 11 से जो पंचायती राज सिस्टम है वो लागू होता है, ऐसे ही इन एरियाज में जो schedule 5 के जो एरियाज है उनमें जो पंचायती राज सिस्टम है उसको लागू करने के लिए पीसा एक्ट लाया गया था 1996 का। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये पूछा जा सकता है। और दूसरा इसकी कमेटी जो दिलीप सिंह भूरिया कमेटी थी ये पूछी जा सकती है। अब बात करते हैं schedule 6 की। Schedule 6, schedule 6 में क्या है, जो ट्राइबल एरियाज हैं, tribal areas in the state of Assam, Meghalaya, Tripura और मिजोरम, तो आर्टिकल 244 2 और आर्टिकल 275, ये दोनों आर्टिकल मिलके इनको देते हैं विशेषाधिकार इन ट्राइब्स को। ये दोनों, ये दोनों आर्टिकल इनको, इनको पावर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने जैसे कि आपको अभी बताया था कि यहाँ पे ऑटोनोमस, ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के गठन का प्रावधान है। और ये जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है इसमें मैक्सिमम मेंबर हो सकते हैं 30, और इन 30 मेंबर में जो 26 मेंबर होते हैं वो इलेक्ट होते हैं, वो इलेक्ट होते हैं वोटिंग से, ठीक है। और जो रिमेनिंग 4 मेंबर है, जो 4 मेंबर है वो अपॉइंट होते हैं गवर्नर के द्वारा। जो रिलेटेड स्टेट का गवर्नर होगा वो इनको अपॉइंट करता है, ठीक है। ऑटोनोमस जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है उसमें मैक्सिमम 30 मेंबर होंगे, जिसमें से 26 जो है इलेक्ट होते हैं वोटिंग से और 4 को अपॉइंट करता है गवर्नर, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा हम इसका बैकग्राउंड देखते हैं कि जो सिक्स schedule थी जब संविधान बना उस टाइम क्या था कि उनचास, उन्नीस सौ उनचास में जब संविधान पारित हुआ 1949 में जब constitution हमारा बन रहा था उस टाइम एक बारदोलोई कमेटी का गठन हुआ था। बारदो, बारदोलोई समिति, तो इस बारदोलोई कमेटी जो समिति थी, इसी ने जो है इसकी रिकमेंडेशन दी थी सिक्स schedule की। क्यों दी थी? इसके पीछे भी एक दो रीजन थे, मेजर दो रीजन थे। एक तो जो इस एरियाज की जो जनजाति थी, ट्राइब्स थी, उनके विशेषाधिकारों को बचाने के लिए, ठीक है, मतलब इनके क्या है कि कुछ कल्चरल जो मुद्दे थे, ठीक है, जैसे कि एक जो ट्राइब्स थी उनको बचाना था, जो मैदानी क्षेत्र के लोग हैं उनके शोषण से इनको बचाना था, शोषण से बचाना था, ठीक है। दूसरा इनके शोषण से बचाना था, ठीक है। दूसरा था कि जो इनके कल्चरल राइट्स हैं, रीति रिवाज, रीति रिवाज हैं, रीति रिवाज हैं, उसके प्रोटेक्शन, उसका प्रोटेक्शन करना था। तो दो मेन चीज इसने बताई थी, रिकमेंड की थी बारदोली, बारदोलोई कमेटी ने कि जो मैदानी क्षेत्र के लोग हैं वो उधर जाके शिफ्ट ना हो जाए, और दूसरा जो उनका कल्चर है उसको सेफ रखा जाए। इसलिए सिक्स schedule को ऐड किया गया था 1949 जब हमारा constitution बन रहा था, ठीक है। इसके अलावा ये एडीसी का मैंने आपको बता ही दिया है ना। एक चीज और है, जो एडीसी है, एडीसी है, जो एडीसी है ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, इसके पास कुछ राइट्स होते हैं, जैसे कि जो रूरल कोर्ट होते हैं, रूरल कोर्ट उसका ये गठन कर सकती है, और इनको ठीक ठाक पावर होती है इसके रूरल कोर्ट को। दूसरा, जो इन एरियाज में जो इस एरियाज में जो हाई कोर्ट की जो पावर होती है वो लिमिटेड होती है, यानी जो हाई कोर्ट का जो ज्यूरिडिक्शन होगा, हाई कोर्ट का ज्यूरिडिक्शन होगा, हाई कोर्ट का ज्यूरिडिक्शन यहाँ पे जो है यहाँ के गवर्नर की परमिशन से होगा, गवर्नर की परमिशन उसमें जरूरी होगी, ठीक है। अब एक चीज और देख लेते हैं, जो इसको मैप से समझते हैं, मैप से समझते हैं कि ये नॉर्थ ईस्ट के चार स्टेट हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, चार स्टेट हो गए। Schedule सिक्स केवल इन पे लागू होती है। Schedule फाइव रिमेनिंग जितने भी स्टेट हैं इंडिया के उन पे उसको लागू किया जा सकता है। तो ऐसे ही अभी जैसे 370 हटने के बाद एक नया यूटी बना था लद्दाख, लद्दाख। तो भी क्या है कि लद्दाख में बड़े पैमाने पे आंदोलन चल रहा है schedule सिक्स में इंक्लूड होने के लिए, ठीक है। तो schedule सिक्स इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि लद्दाख में बड़े पैमाने पे इसकी डिमांड की जा रही है schedule सिक्स में शामिल होने के लिए। दूसरा, मणिपुर में हिंसा हो रही है और ये एक नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है, ठीक है। और यहाँ से इससे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मणिपुर की बाउंड्री किस किस स्टेट से टच करती है, तो नागालैंड से करती है, असम से करती है और मिजोरम से, है ना। असम के बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपको बता दूं कि असम नॉर्थ ईस्ट का वो स्टेट है जिसकी बाउंड्री नॉर्थ ईस्ट के अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड या सारे स्टेट से कनेक्ट करती है। अच्छा, सिक्किम, सिक्किम जो है उसकी बाउंड्री से टच नहीं करती है असम से, ये ध्यान रखना है आपको। यहाँ से क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। एक आपने सुना होगा inner line permit, I L P, inner line permit. तो इनर लाइन परमिट जो है 1873 का जो बंगाल फ्रंटियर एक्ट करके कुछ आया था, उससे ये बना था इनर लाइन परमिट। और इनर लाइन परमिट जो है इसको जो वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट होती है, स्टेट गवर्नमेंट वो इसको लाती है इनर लाइन परमिट को। मतलब जहाँ पे आईएलपी लागू होगा तो वहाँ पे क्या है कि बाहर के लोगों को, जैसे इंडिया के बाकी क्षेत्र के जो लोग हैं, अगर वो यहाँ पे एंट्री करेंगे जिन क्षेत्रों में आईएलपी लागू है तो उनको पहले परमिशन लेनी होती है, ठीक है। ऐसे ही एक चीज़ और देखेंगे कि जो आई आईएलपी है वो नॉर्थ ईस्ट में जो schedule सिक्स के जो schedule सिक्स के जो चार स्टेट हैं उनमें से केवल उनमें से केवल मिजोरम पे लागू होता है, ठीक है। उनमें से किस पे लागू होगा? उनमें से केवल जो है मिजोरम पे लागू होगा, ठीक है। तो इसमें अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, आईएलपी फिलहाल चार स्टेट में लागू है, ठीक है। और schedule सिक्स के एक स्टेट पे लागू होता है। और जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है साढ़े साढ़े तेईस डिग्री जो नॉर्थ से जाती है, वो भी एकमात्र स्टेट मिजोरम से होके जाती है, ठीक है। तो अभी हम बात करेंगे सेवन्थ schedule की। सेवन्थ schedule क्या है? सेवन्थ schedule schedule basically related है आर्टिकल 246 से। ओनली आर्टिकल 246 जो है वो इससे रिलेटेड है, इसके अलावा और किसी आर्टिकल से इसका कोई संबंध नहीं है। तो इसमें एक क्वेश्चन तो यही पूछा जाता है कि सेवन्थ schedule किस आर्टिकल से रिलेटेड है, मैच करने के लिए पूछ लेता है। दूसरा, इसमें तीन लिस्ट बताई गई है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। जो यूनियन लिस्ट है उस पर जो कानून बनाते हैं, जो लॉज बनाती है, वो बनाती है पार्लियामेंट।
ओनली पार्लियामेंट। ऐसे ही जो स्टेट लिस्ट के जो टॉपिक हैं, सब्जेक्ट है, उन पर कानून बनाती है स्टेट असेंबली, ठीक है, स्टेट असेंबली। और जो कंकरेंट लिस्ट है उस पर पार्लियामेंट और स्टेट दोनों मिलके कानून बना सकते हैं। लेकिन इसके अलावा एक और ऐसे ही जैसे तीन लिस्ट है, ऐसे ही एक अवशिष्ट शक्तियाँ होती है, अवशिष्ट सूची बोल सकते हैं आप उसको, इसको बोलते हैं रे, रेजिडुअरी पावर। और इस ये रिलेटेड है आर्टिकल 248 से, ठीक है। ये schedule 7 से एकदम अलग है, ठीक है। क्यों अलग है? क्योंकि इन तीनों को छोड़ के कोई अगर ऐसा टॉपिक इन फ्यूचर बनता है या है, वो इंक्लूड होता है आर्टिकल 248 रेसिडुअरी जो पावर होती है, और इस पे कानून बनाने की एकमात्र शक्ति होती है पार्लियामेंट के पास। पार्लियामेंट के पास, किसके पास? पार्लियामेंट के पास। तो मैंने बताया यूनियन लिस्ट पे जो कानून बनाएगी वो पार्लियामेंट बनाएगी, स्टेट लिस्ट पे जो कानून बनाएगी वो स्टेट की जो असेंबली होगी वो बनाएगी, कंकरेंट लिस्ट पे जो कानून बनाएगी वो सेंटर या पार्लियामेंट प्लस स्टेट दोनों मिलके बना सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। और जो रेजिडुअरी पावर होगी उस पर जो कानून बनाने की पावर है वो है पार्लियामेंट के पास। ऐसे ही अब हम इसमें देखते हैं कि जो तीनों लिस्ट है, तीनों लिस्ट में कित कितने विषय इंक्लूड है। जो यूनियन लिस्ट है इसमें टोटल 100 सब्जेक्ट है, ऐसे ही स्टेट लिस्ट में 61 सब्जेक्ट है और कंकरेंट लिस्ट में 52 सब्जेक्ट है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना है, ये मैच करने के लिए आ सकती है। अब बात करेंगे हम schedule 8। Schedule 8 भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। Schedule 8 जो रिलेटेड है वो है जो ऑफिशियल लैंग्वेज है इंडिया की, ऑफिशियल लैंग्वेज है वो है 22। 22 ऑफिशियल लैंग्वेज की ये बात करती है, ठीक है। और 8 schedule, पहली एट, जो 8 schedule है वो मूल संविधान में थी, ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है। लेकिन जब ये लागू हुई उन्नीस सौ उनचास में, जब हमारा संविधान लागू हुआ, तब इसमें टोटल लैंग्वेज थी कितनी? 14, 14। और अभी कितनी है? अभी है 22, 22। तो कुल मिला के, कुल मिला के इसमें जो है यानी ब-, 14 पहले थी और यानी 14 लैंग्वेज पहले थी, है ना, और अभी है 22। तो 8 लैंग्वेज जो है वो अमेंडमेंट से इसमें जोड़ी गई है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है कि 8 लैंग्वेज कौन कौन सी है, कब जोड़ी गई है और कब उसमें अमेंडमेंट हुए। तो अभी हम इसमें थोड़ा सा देख लेते हैं कि कौन कौन सी इसमें लैंग्वेज है। अभी इसमें देखो असमिया, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओरिया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू। ये 22 भाषाएं अभी इसमें इंक्लूड की गई है। तो आप इसमें ध्यान रखना, इसमें जो क्वेश्चन पूछा जाता है, एक तो जैसे आप देखो राजस्थानी, राजस्थानी, राजस्थान इंडिया का सबसे बड़ा स्टेट है, है ना, सबसे बड़ा स्टेट है एरिया के हिसाब से, लेकिन ये ऐसी लैंग्वेज है जो इसमें इंक्लूड नहीं है, ठीक है। दूसरी इंग्लिश, इंग्लिश इंडिया में काफ़ी यूज होती है, लेकिन उसके बावजूद भी वो इसमें इंक्लूड नहीं है, ठीक है। अब दो लैंग्वेज और इंटरेस्टिंग है, ये दो तो इंक्लूड नहीं है, एक है नेपाली, ने, नेपाली विदेशी भाषा है लेकिन इसमें इंक्लूड है, और दूसरी उर्दू, है ना, उर्दू को काफ़ी कम लोग बोलते हैं लेकिन वो भी इसमें इंक्लूड है। तो मोस्टली क्वेश्चन में यही चार लैंग्वेज पूछी जाती है, मतलब अल-, उलट पलट करके दे देंगे कि भाई राजस्थानी इंक्लूड है, है ना, ऐसे इंग्लिश, इंग्लिश को कर देंगे इंक्लूड है, लेकिन ये नहीं है। और इसमें ऑप्शन आता है कि नेपाली नहीं है, तो लोगों को लगता है कि नेपाली नहीं होगी, विदेशी भाषा है, उर्दू को भी लगता है कि नहीं होगी, विदेशी भाषा है, तो इसमें कंफ्यूज कर सकता है। तो इसको आपको ध्यान रखना है, चार लैंग्वेज तो ध्यान रखनी है, बाकी इनको ध्यान से पढ़ लेना है एक बार। अब हम देखते हैं कि इसमें टाइम टू टाइम जो है अलग-अलग समय पे कुछ अमेंडमेंट हुए। जैसे सबसे पहले इसमें जो है <clears throat> उन्नीस सौ सड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट हुआ। ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से जो है इसमें सिंधी जोड़ी गई, सिंधी ये थी पंद्रहवीं लैंग्वेज, ठीक है। तो सिंधी इसमें सबसे पहले जोड़ी गई, ये, ये अपने आप में इम्पोर्टेंट है। Nineteen sixty one twenty first amendment, amendment हुआ और सिंधी इसमें लैंग्वेज जोड़ी गई। ऐसे ही एक सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट हुआ था। सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट कब हुआ था? ये हुआ था नाइनटीन नाइन्टी टू में सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट हुआ, और उस टाइम इसमें तीन लैंग्वेज जोड़ी गई, कोंकणी, नेपाली और मणिपुरी। तीन लैंग्वेज नाइनटीन नाइन्टी टू में सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से इसमें इंक्लूड की गई, कोंकणी, नेपाली, मणिपुरी। फिर नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ, नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ, और ये कब हुआ? ये हुआ दो हज़ार चार में। दो हज़ार चार में नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ, two thousand four, ninety second amendment हुआ, और इसमें फिर जोड़ी गई चार लैंग्वेज। चार लैंग्वेज कौन कौन सी जोड़ी गई? बोडो, डोगरी, डोगरी, मैथिली और संथाली।
यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी संभावना है, स्टेट पीसीएस या UPSC दोनों में। अब आपको याद कैसे रखना है, देखो फर्स्ट अमेंडमेंट 1967 में, मतलब ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट जो हुआ उसमें जोड़ी गई थी सिंधी, ये एक लैंग्वेज है, और फिफ्टींथ लैंग्वेज थी, पंद्रहवीं लैंग्वेज थी जो इसमें जोड़ी गई थी। ये अकेली लैंग्वेज है, आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद तीन लैंग्वेज जोड़ी गई, तीन लैंग्वेज फिर जोड़ी गई, ठीक है। ईयर आपको ध्यान रखना है 1992 और सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट। उसके बाद चार लैंग्वेज जोड़ी गई है, ठीक है। नाइन्टी सेकेंड जो अमेंडमेंट था उससे चार लैंग्वेज जोड़ी गई। इसको तो ऐसे ध्यान रख सकते हो कि 2004 में इसको जो है इंक्लूड किया गया था, तो फोर में किया गया था, फोर में फोर लैंग्वेज इंक्लूड की गई थी, ठीक है, और टू में थ्री और 1967 में सिंधी, है ना। इनके अमेंडमेंट आप ध्यान रख सकते हो, ट्वेंटी फर्स्ट से सिंधी, सेवेंटी वन से कोंकणी, नेपाली, मणिपुरी और नाइन्टी सेकेंड से बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली, चार लैंग्वेज यानी 2004, तीन लैंग्वेज 1992 और उन्नीस सौ सड़सठ में जो है सिंधी हो गई, ठीक है। तो अभी तक पहली आठ schedule हमने कवर कर ली है। पहली जो आठ schedule थी वो मूल संविधान में थी, लेकिन उसके बाद जो schedule नाइन, टेन, इलेवन और ट्वेल्व ये जो है अलग-अलग अमेंडमेंट से constitution में जोड़ी गई। तो schedule नाइन की बात करते हैं। schedule नाइन क्या है? schedule नाइन जो है इसमें बता रखा है, schedule नाइन जो है भूमि सुधार से संबंधित है, भूमि सुधार, लैंड रिफॉर्म, ठीक है, लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड है। तो क्या हुआ, इसकी थोड़ी हिस्ट्री जान लेते हैं। ये आई थी 1951 में, schedule नाइन आई थी 1951 में। तो 1951 में गवर्नमेंट क्या कर रही थी कि लैंड रिफॉर्म कर रही थी। तो लैंड रिफॉर्म करते टाइम जो जमींदार लोग थे उनके पास ज़्यादा भूमि थी, ज़्यादा लैंड थी, तो उसे क्या है कि जो गांव में जो सामाजिक रूप से पिछड़े लोग हैं उनको वो ज़मीन देनी थी। और उस टाइम क्या है कि जो लैंड है वो एक फंडामेंटल राइट था, प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी एक फंडामेंटल राइट था। तो प्रॉपर्टी फंडामेंटल राइट होने की वजह से क्या हुआ कि वो केस कर रहे थे कि भाई हमारी ज़मीनें छीनी जा रही है, तो ये फंडामेंटल राइट था। तो उसके लिए क्या किया गवर्नमेंट ने नाइन्थ schedule जोड़ दी और नाइन्थ schedule में प्रोविजन कर दिया कि इसमें जो भी टॉपिक डाल देंगे, जो भी विषय इसमें डाल देंगे, उसका जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता। तो एक तरफ से एक, एक तरह से जो जमींदार लोग थे वर्सेस गवर्नमेंट, ये सिचुएशन आ गई थी। तो इस सिचुएशन से निपटने के लिए गवर्नमेंट ने नाइन्थ schedule बनाई, ठीक है। अब इससे निपटने के लिए क्या, ये जा रहे थे बार बार जमींदार लोग जा रहे थे कोर्ट, लेकिन इसने क्या किया, जुडिशियल रिव्यू वाला प्रोविजन बना के कि इस पर जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता। तो जो नाइन्थ schedule है उसमें एक तरह से इसमें प्रोटेक्शन मिल रहा था गवर्नमेंट को कि उसके खिलाफ जो है कोर्ट में नहीं जाया जा सकता। और इसके लिए आर्टिकल 31 बी मेंशन किया गया, जो कि फंडामेंटल राइट से रिलेटेड भी है। ठीक है, अभी जानते हैं कि जो schedule 9 है उसकी फिलहाल क्या स्थिति है और इस पर जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है या नहीं, और इसमें कौन-कौन से केस आए। ठीक है, तो जो केस देख लेते हैं इसमें, केस नाइन्थ schedule और इस पर जुडिशियल रिव्यू की का क्या स्टेटस है। तो सबसे पहले देखेंगे Kesavananda Bharati case, KBC case, यह आया था चौबीस अप्रैल, चौबीस अप्रैल 1973, 24 अप्रैल 1973 में इस केस की जजमेंट आई थी। और इस केस में आपने सुना होगा basic structure, basic structure, basic structure के बारे में आपने सुना होगा। ठीक है, तो बेसिक स्ट्रक्चर आने से क्या हुआ कि कोई भी ऐसा कानून जो फंडामेंटल राइट का हनन कर रहा हो, ठीक है, वो उस, वो मतलब वो लागू नहीं होगा। या बेसिक स्ट्रक्चर एक ऐसी अवधारणा थी जिसे सुप्रीम कोर्ट ने डिफाइन किया था, ये constitution में कहीं भी मेंशन नहीं है बेसिक स्ट्रक्चर। ठीक है, तो तब बेसिक स्ट्रक्चर का कंसेप्ट आया, तो उससे क्या है कि सुप्रीम कोर्ट की जो जुडिशियल रिव्यू की पावर थी वो बढ़ गई एक तरह से। ठीक है, लेकिन इस पे क्लियरिटी कब मिलती है? इसमें क्लियरिटी मिलती है वामन राव केस में। वामन राव केस ये है 1981 का। जो वामन राव केस था 1981 में, इसमें कोर्ट में बोला गया कि जो केशवानंद भारती केस है, केशवानंद भारती केस है 1973 का, उस केस से पहले के सभी लॉज जो हैं वो लीगल होंगे, यानी 24 अप्रैल 1973 से पहले के जितने भी कानून हैं, ठीक है, वो लीगल होंगे, वो, वो सब लीगल होंगे। लेकिन उसके बाद जो बेसिक, बेसिक स्ट्रक्चर का जो प्रावधान है वो लागू होगा। ठीक है, तो ये बात वामन राव केस में कही गई। तो इससे भी ज़्यादा क्लियरिटी कब मिलती है फिर, उस इससे भी ज़्यादा क्लियरिटी मिलती है फिर हमें एक केस और हुआ था, ये हुआ था 2007 का केस है, I R Coelho, I R Coelho एक केस हुआ और इस कोर्ट में, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर किया कि आर्टिकल 14, 19 और 21, आर्टिकल 14, 19 और 21 के आधार पर प्रत्येक कानून का परीक्षण हो सकता है। ठीक है, आर्टिकल 14, 19 और 21 के आधार पर हर एक कानून का जो है जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। ठीक है, तो फाइनली I R Coelho case में जाके जो है नाइन्थ schedule पे क्लियरिटी हुई कि इसका भी जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। तो अब हम कह सकते हैं कि जो नाइन्थ schedule है अभी फिलहाल में इसका स्टेटस ये है कि इसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। ठीक है, तो UPSC या स्टेट पीसीएस में ऐसा कोई स्टेटमेंट आए कि नाइन्थ schedule का जुडिशियल रिव्यू हो सकता है, तो हाँ हो सकता है। और इससे रिलेटेड तीन केस मैंने आपको बताए, केशवानंद भारती केस 1973, वामन राव केस 1981 और I R Coelho case 2007। ठीक है, अब बात करेंगे टेंथ schedule की। टेंथ schedule क्यों इंपॉर्टेंट है? एक तो इसको याद रखने के लिए ध्यान रखो, दसवीं अनुसूची है, ठीक है, तो इसमें मतलब दस कदम देख लो, ठीक है, दस, दसवीं और दस ही दल बदल, दल बदल, ठीक है, तो ये रिलेटेड है एंटी डिफेक्शन law से, ठीक है, ये रिलेटेड है एंटी डिफेक्शन जो law है उससे रिलेटेड है टेंथ schedule. और इसमें जो है जो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर, स्टेट लेजिस्लेचर दोनों में क्या है कि जो मेंबर होते हैं उनके डिस्क्वालिफिकेशन वाली सिचुएशन बताई गई है कि किस सिचुएशन में वो डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि कुछ स्टेट में अभी जैसे हाल फिलहाल में जैसे महाराष्ट्र में देखा गया, महाराष्ट्र में क्या था कि जो शिवसेना थी वो चली गई शिंदे गुट में, शिंदे, एकनाथ शिंदे जो थे उन्होंने क्या किया कि वो पूरी की पूरी जो शिवसेना थी वो लेके चले गए एकनाथ शिंदे, ठीक है। तो हुआ कैसे, इसको थोड़ा समझ लेते हैं कि इसमें क्या-क्या लॉज हैं। तो सबसे पहले तो जो टेंथ schedule है वो आई थी जो फिफ्टी सेकेंड जो अमेंडमेंट आया था 1985, 1985 का जो फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था उससे टेंथ schedule लागू हुई। तो एक तो ये आपको ध्यान रखने की टेंथ schedule के लिए अमेंडमेंट हुआ था फिफ्टी सेकेंड 1985। लेकिन उस टाइम इसमें क्या था कि किसी पार्टी के जो वन थर्ड मेंबर है, वन थर्ड मेंबर, मेंबर जो है पार्टी के, अगर वो किसी दूसरी पार्टी में चले जाते हैं तो उन पे एंटी डिफेक्शन law लगता था, ठीक है। उसके बाद इसमें एक और अमेंडमेंट हुआ, दूसरा अमेंडमेंट इसमें हुआ नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट।
नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट। और नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट से इसमें क्या हुआ कि जो वन थर्ड वाला प्रोविजन था, वन थर्ड वाला प्रोविजन था, उसे बदल के कर दिया टू थर्ड, टू थर्ड। इसमें क्या है, इसको आप ऐसे समझो जैसे किसी पार्टी में थर्टी मेंबर थे तो उसका वन थर्ड हुआ टेन। यानी पहले ये सिचुएशन थी कि अगर पार्टी के दस मेंबर पार्टी को छोड़ के चले गए तो वो डिस्क्वालीफाई नहीं होते थे। लेकिन अब क्या सिचुएशन है, मान लो थर्टी मेंबर है और उसका टू बाई थर्ड है ना, तो ये टोटल हुए ट्वेंटी। तो अगर किसी पार्टी के कम से कम ट्वेंटी मेंबर पार्टी को छोड़ के जाते हैं तब वो डिस्क्वालिफिकेशन से बच सकते हैं। अदरवाइज अगर इसकी जगह ये नाइनटीन भी हुआ ना तब भी वो मेंबर डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं, ठीक है। और डिस्क्वालीफाई करने और इन सब की पावर होती है जो स्पीकर होते हैं, स्पीकर्स, स्पीकर को इस पे पावर होती है। और इसके अलावा जैसे कोई, जैसे हमारी जो राज्यसभा है, राज्यसभा में जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट है वो बारह मेंबर को अपॉइंट करते हैं, बारह मेंबर को अपॉइंट करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए इसमें एक law है, वो ये है कि ये बारह के बारह मेंबर में से अगर कोई छः महीने के अंदर, सिक्स मंथ के अंदर अगर किसी पार्टी की मेंबरशिप ले लेते हैं, मेंबरशिप अगर ले लेते हैं तो क्या है कि इन पे एंटी डिफेक्शन law नहीं लगेगा। लेकिन उस छः महीने के बाद अगर ये किसी पार्टी की मेंबरशिप लेते हैं तो ये एंटी डिफेक्शन जो law है वो लग के इनकी मेंबरशिप खत्म हो जाएगी, फिर ये मेंबर नहीं बचेंगे, ठीक है। इसमें इतना ही था, ही ध्यान रखना। फिर बात करते हैं schedule इलेवन की, ठीक है। जो schedule इलेवन है ये क्यों इम्पोर्टेंट है? Schedule इलेवन, schedule इलेवन जो है रिलेटेड है पंचायती राज इंस्टीट्यूट से, पंचायतों से, पंचायती राज संस्थान। इसके लिए क्या किया था कि नाइनटीन नाइंटी टू में सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट इसके लिए आया था, ठीक है। सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट से ये है, इसको जो है कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा मिल गया था, संवैधानिक दर्जा इसको, कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा इसको मिल गया था, ठीक है। उससे, उससे पहले भी इसकी कोशिशें होती रही, जैसे बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता, है ना, इसके लिए अलग-अलग समय पे कई कमेटी गठित की गई, है ना। और इसको अभी फिलहाल जो हमारे इंडिया में है इसको त्रिस्तरीय रूप से लागू किया गया है, यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल, ब्लॉक लेवल और जो हमारे पंचायतें होती हैं, जो पंचायत होती है या जो ग्राम लेवल होता है, उस पर इसको लागू किया है थ्री स्टेज में, ठीक है। तो इसमें आर्टिकल इसके लिए टू फोर्टी थ्री जी है। अच्छा, एक इम्पोर्टेंट मैं आपको बता दूं कि जैसे इलेवेंथ schedule है वो रिलेटेड है पंचायत से, पी आर आई पंचायती राज इंस्टीट्यूशन से। ऐसे ही जो इलेवेंथ schedule है वो रिलेटेड है आर्ट पार्ट फोर से, सॉरी पार्ट नाइन से, पार्ट नाइन। तो इसके लिए क्वेश्चन स्टेट पीसीएस में तो देखने को मिल ही जाता है। वो क्या होता है कि जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है उसके लिए schedule इलेवन है और पार्ट नाइन है, इसको मैच करने के लिए आता है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, schedule तो इसके लिए इलेवन है और पार्ट इसके लिए नाइन है। ऐसे ही बात करते हैं schedule बारह की। schedule बारह में क्या दे रखा है? अच्छा, schedule, schedule इलेवन में एक चीज़ रह गई थी, वो थी कि इसमें टोटल जो है schedule, और एक चीज़ इसमें ये थी कि इसमें टोटल ट्वेंटी नाइन विषय इसमें दिए गए हैं, ठीक है, जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इस पे जो ग्राम पंचायत होती है उसको कुछ अथॉरिटी होती है और उसमें ट्वेंटी नाइन विषय ऐसे हैं, उनको एक बार देख लेना आप लिस्ट में, काफ़ी ज़्यादा हैं, ठीक है। ऐसे ही बात करते हैं schedule ट्वेल्व की, जो बारहवीं अनुसूची है। इसके लिए मैंने जैसे schedule इलेवन के लिए पार्ट था नाइन, ऐसे ही इसके लिए पार्ट है नाइन ए, ठीक है, और schedule हो गई इसकी बारह, ठीक है। और जो ये म्यूनिसिपलिटीज़ है, ये म्यूनिसिपलिटीज़ की जो पावर है उससे रिलेटेड है। तो ग्रामीण क्षेत्रों के लिए ग्राम पंचायत हो गई और शहरी क्षेत्रों के लिए, अर्बन क्षेत्रों के लिए जो है schedule जो बारह है वो बनाई गई, ठीक है। इसमें टोटल अट्ठारह विषय हैं। वहाँ पे schedule इलेवन में विषय थे कितने, उनतीस, ट्वेंटी नाइन, और schedule बारह में जो विषय हैं वो है अट्ठारह, ठीक है। तो ये अट्ठारह विषय इसमें हो गए। तो जो विकेंद्रीकरण था, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, इसको बढ़ावा मिला है इस चीज से, ठीक है। और एक चीज, और एक चीज ये है कि इलेवन ट्वेल्व, ठीक है, ये हो गई पंचायतों से रिलेटेड पंचायत, ठीक, और ये हो गई नगर पालिका, ठीक है। इनको आपको ध्यान रखना है।